नमश्कारा में आज चलिए कुछ मीठा हो जाए तो मीठी के लिए हम शेयर कर रहे हैं आज फेरनी की रेसिपी उसके लिए मैंने लिया है एक लीटर दूद और 45 ग्राम उसमें मैंने सोग राइस लिया था पानी में सोग किया था और उसको फिर ड्रेन करके उसको आप पिक्सी में पीश सकते हैं और मैंने लेकिन उसको थोड़ा ग्राइंडर होता है उसके साथ मैंने लिया है 10 ग्राम पोस्त दाना पोस्त दानी को मैंने थोड़ा रोस्ट किया है और उसी साथ मैंने थोड़े बदां भी रोस करने के बाद उसको पीछा lang की लिए यह पिछाए और गूम है जाएक चावल आजाए चावल को चाहेएं तो धोग शुखांग के बाद ग्राइड़ के बाद अर पिर tu ha all a jack कि ऊस지 यह गुद्ए लेकिन आपका इछ साथ इसमें चाहे डाला है वो टोटली ऑप्शनल है आप चाहें तो इसको इसको के कर सबने हैं मैं इससे थोड़ा सा और ठिकनेस और रिछनेस आती है फर नीवैं यह आपके टोटली आपके च्वाइस है आप चाहे तो एड़ करें नहीं तो इसको completely skip कर सकते हैं तो आप भी ड्राइफरूट्स आप कर सकते हैं तो मैंने इसमें खाली काजू और बदाम लिया है। आप चाहें तो इसमें नारियल भी ग्रेट करके डाल सकते हैं। लेगिन उसको लास्ट में डालेंगे शुरू में नहीं। उसता को आप चावल तेसे थोड़ा पक जाएं तो उसके साथ आड़ कर सकते हैं। इसमें बहुत सारे ओपिशOoh यहरे केसर डाल सकते हैं। इलाइचि का पावडर आ सकते हैं। फ्लेवर में आपको जैसे पसंद है वह आप इसमें आड़ कसे सब्सकते हैं। बस्त पार्ट जो है या मेन जिसको आप कह सकते हैं तो चावल पिसा हुआ तो पिसा होने के वज़े से आप पूरा चावल डालेंगे तो उसका सर्फिस एरिया कम होगा और जब हम उसको पीस देते तो सर्फिस एरिया बढ़ जाने से तो क्वांटिटी चावल की हमें इसलिए खीर के comparison में हम इसमें कम चावल लेंगे अगर हम इसी मिल्क में खीर बनाएंगे तो हम चावल थोड़ा और बढ़ा भी सकते हैं या फिर हम दूद को गाड़ा करके उसी एमान में बना सकते हैं आजित्यम चावल छेयर flour एक जिसे एक लीटर में 50 ंख्रावल काफी होता है लेगर हम पूस्टा एड़ किया है इसलिए मैंने इसको 45 ग्राम लेंगे और 10 ग्राम मैंने पूस्टा लिया आहें पेस्ट आने से भी काफी बढ़िया 2020 आती है स्टी है कि हमके मेरा इसको और फाइन कर सकते हैं तो मैंने थोड़ा सा मिलुक मिला के इसको खोड़ा मैं सब्लाजो और इसको continuously चलाते रहना है क्योंकि ये चावल पिसा हुआ रहते हैं तो बहुत जल्दी ची पकने के चांसे होते हैं तो मैक्सम टाइम में इसको चलाना है और चीनी बिकुर पकने से थोड़े दिर पहले ही आड़ करनी है क्योंकि चीनी मिलाने के बाद आप फिर बिना चलाई हुआ इसको नहीं छोड़ सकते हैं जो रोस्ट किया था रोस्ट करने से क्या होते हैं थोड़ा उसमें सुंधापन भी आ जाते हैं और पिसने में भी थोड़ा एजी हो जाता है क्योंकि पॉस्तादर बहुत फाइन होता है मिक्सर ग्राइंडर में भी ज़दे से नहीं पीस पाता रीक से तो इसको बेटर होगा अगर आपके पास सिल बत्ड़ा जो होता है पात्तर का पुरा उस पे बहुत अच्छा पीसता है लेकिन में पास नहीं है तो मैं इसको जो अधर कूटने वाला हैंड ग्राइंडर के उसमें पीश रहे हूँ देखें देखें मारे खीर, स्वारी फिर्नी, नाट खीर, कफी पक शुकी है इसमें बस मेन है आपका चावल थोड़ा पक जाए और आप जितना गाड़ा रखना चाहें वैसे तो उसकी एक थिकनेस होती है जिसे अब यह देखें बढ़िया थिकनेस आ रहे है थोड़ा तेर हमें और भी पकाना पड़ेगा और जब पक जाएगा चावल उसके बाद ही हम इसमें चीनी आट करेंगे तो चीनी की क्वांटिटी भी या शुगर जो भी आप जागरी जो भी आप आट करना चाहरे है वो एक तरह से चावल की क्वांटिटी का डबल लिना है लेकि हमने 50 ग्राम लिया है तो आपको 100 ग्र अगरी नुकसान भी नहीं करती है तो इसलिए उसको थोड़ा सा मैने वैसे प्रॉपर जो गुड़ आते हैं डली वाल लेकर उसको बारी पूट लिया था थोड़ा और फिर एट किया और लास्वे में थोड़े इलाची दाने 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 आप इलाची दाने पीड़ा सकते थोड़े देर सोग करके तब दाने यह दिखे मेरे फिरनी तयार है और इसको आप रेफ्रेजरेटर में रखे खाएंगे तो बहुत ही बढ़िया एक थिकनेस और अची आजाती है यह थोड़े देर रखने के बाद है आप देख सकते हैं तो अगर पसंद आया हो यह वीडि आप शिकारा